Hello everyone, Shiv Shakti channel में आप सभी का स्वागत है। आ, ये वीडियो divine masculine और divine Feminine ki Awakening में जो difference होता है उसके ऊपर रहेगा, ठीक है। जैसा कि बहुत से डीएफ को समझ में नहीं आता है कि dm की Awakening कब होती है या कैसे होती है, ठीक है। आप और dm सेम ही हो। जिस दिन आप एक्सेप्ट कर लेते हो कि आप इस जर्नी में हो, ठीक है, आप जिस दिन कंफर्म हो जाते हो कि ये जर्नी है, ये ट्विन फ्लेम जर्नी जैसा भी कुछ होता है, बिल्कुल इल्यूज़न नहीं है माइंड में, बिल्कुल कंफर्म हो हंड्रेड परसेंट, उसी दिन आपके काउंटर पार्ट की भी Awakening स्टार्ट हो जाती है। और एक बार जितना आप डाउट करेंगे ना इस जर्नी को लेकर कि मैं हूँ भी जर्नी में या नहीं हूँ, या ये काउंटर पार्ट मेरा ट्विन फ्लेम है या नहीं है, तो यहाँ पे डाउट की एनर्जी हमेशा रहेगी, ठीक है। उनको भी ये डाउट रहेगा, जब आप डाउट करेंगे तो उनको भी ये डाउट रहेगा। तो डाउट कहीं से कहीं तक आपको नहीं करना है, ठीक है। या जितना देर आप लगाएँगे जर्नी को एक्सेप्ट करने के, आप देखेंगे कि आपके काउंटर पार्ट भी उतना ही टाइम लेंगे इसको एक्सेप्ट करने में, ठीक है। तो क्या होता है जब आपकी Awakening होती है, आप तो स्पिरिचुअल हो जाते हो, आपकी स्पिरिचुअल Awakening होती है, आपको सब समझ में आने लगता है कि आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हो, ये पा-, ये जो सामने वाला पर्सन है मेरा dm है, मेरे ही सोल का पार्ट है, ठीक है। और आपको बहुत सारे साइन मिलते हैं, सिंक्रोनोसिटी होती है, ड्रीम के थ्रू आपको सिंक्रोनोसिटी होती है, पोस्ट के थ्रू आपको सिंक्रोनोसिटी होती है, आप जो सोचते हैं उसका आंसर आपके सामने आ जाता है। फ़र्क क्या होता है, difference क्या होता है? देखिए, difference जो होता है वो ये होता है, आपकी Awakening, आप आधे से ज़्यादा कर्मा रिलीज़ कर चुके होते हैं, आपका आधे से ज़्यादा dark night of the soul, uh, release हो चुका होता है, या मैं ये कहूँ आप कार्मिक के साथ आपका dark night of the soul चल रहा होता है, ठीक है, उनसे ट्रिगर मिलता है कुछ केसेस में, और आपको समझ में नहीं आ रहा होता कि ये क्या हो रहा है, वो पर्सन भी आपकी लाइफ से जा चुका होता है। और धीरे-धीरे आपकी लाइफ में आप एक डार्कनेस से लाइट की ओर बढ़ रहे होते हैं, मतलब एक कार्मिक पार्टनर को छोड़कर अपने dm की ओर बढ़ रहे होते हो, ठीक है। आपको पता नहीं होता है ये सब कुछ, इनडायरेक्टली आप चल रहे होते हो लाइट की ओर, और वहीं से आपके काउंटर पार्ट की आपकी लाइफ में एंट्री होती है। आपको समझ में आता है कि ये जो है पर्सन थोड़ा अलग है। अभी तक जो कार्मिक के लिए लव था उसके बाद बहुत सारे पर्सन भी आ सकते हैं आपकी लाइफ में, आपको किसी से भी वो लव फील नहीं हुआ होगा, वो हैप्पीनेस, वो पीस नहीं मिला होगा जो dm से मिला होगा, ठीक है।
और आपको वहाँ से पता चलता है कि आपकी Awakening हुई है, आप स्पिरिचुअल होते चले जाते हो, आपका स्पिरिचुअल में इंटरेस्ट बढ़ता चला जाता है, आप स्पिरिचुअली ग्रोथ करना स्टार्ट कर देते हो, ठीक है। और आपको ये जर्नी में स्टार्टिंग में पता होता है। अब dm का क्या है यहाँ पर रोल, आपको इस जर्नी में शुरू में पता होता है, बट आपके काउंटर पार्ट को इस जर्नी के लास्ट में पता होता है। ये difference है पहला, ठीक है। आपको जर्नी में स्टार्टिंग पता चल जाता है। बहुत से डीएफ क्या करती हैं कि अपनी जर्नी कंफर्म होने के बाद dm को बताती भी हैं कि हम इस जर्नी में हमारा ये रिलेशनशिप है। कुछ dm एक्सेप्ट भी करते होंगे, कुछ नहीं भी करते होंगे, मोस्टली नहीं करते हैं। वो इस चीज़ को समझ भी नहीं पाते हैं कि ये क्या कह रही हैं, ये क्या है ये ट्विन फ्लेम कनेक्शन। तो आपको यहाँ पे आपको अगर पता चल जाता है जर्नी में स्टार्टिंग में, तो आपको उनको नहीं बताना है कुछ भी। आपको सिर्फ अपनी जर्नी पर चलना है। आप अकेले नहीं चल रहे हो, ईश्वर का हाथ आपके साथ है, ईश्वर का साथ आपके साथ है, ठीक है। आपको चलना है, आपको कंफर्म हो गया, अब आपको बस यहाँ पे इनर वर्क करना है। जो डीएफ ये गलती कर देती हैं या जिनको अभी पता चला है तो वो ये गलती ना करें कि dm को सब कुछ बताएँ जाकर। आप सिर्फ खुद पर वर्क करें, ठीक है। सबसे पहला difference बता दिया आपको कि आपको पहले पता चलता है, dm को जर्नी के लास्ट में पता चलता है, जब आप आधे से ज़्यादा क्या पूरा ही इनर वर्क कर लेते हो, मतलब आप खुद को हील भी कर लेते हो, उनको भी हील कर देते हो अपनी healing के थ्रू। दूसरा difference, dm और डीएफ। डीएफ की लाइफ में पहले कार्मिक आते हैं, then dm आते हैं, ठीक है। और dm की लाइफ में पहले डीएफ आती है, फिर कार्मिक आती है। हो सकता है डीएफ से पहले भी dm की लाइफ में कार्मिक रहे हों, बट उनसे इतना बड़ा एक कर्मा नहीं होगा जो डीएफ के आने के बाद किसी और लड़की के साथ या फैमिली के साथ होता है या करियर के साथ होता है, ठीक है। तो डीएफ dm की लाइफ में पहले आती है, कार्मिक बाद में आती है, और डीएफ की लाइफ में पहले कार्मिक आते हैं, then dm आते हैं। ये अपोजिट हो जाता है बिल्कुल। कुछ केसेस में सेम भी हो सकता है, और मोस्टली यही होता है कि डीएफ पहले कार्मिक को रिलीज कर चुकी होती है, then dm की एंट्री होती है, स्पिरिचुअली ग्रोथ होती है। तो यहाँ पर अब डीएफ आपको तो सब पता है, ये दो difference बहुत मोस्टली होते हैं इस जर्नी में। आप पूरी जर्नी कंप्लीट कर लेते हो, then उनको लास्ट में पता चलता है कि वो भी किसी एक divine कनेक्शन में है, एक ट्विन फ्लेम जर्नी में है, स्पिरिचुअल Awakening उनकी चल रही है।
जैसे एक गुलाब की कली होती है ना, आपने देखा है, जो गुलाब की कली होती है एक दिन नहीं खिलती है, दो दिन नहीं खिलती है, तीन दिन नहीं खुलती है, खिलती है, और अचानक से आपने देखा रात में कली थी वो दिन में एक गुलाब के रूप में बदल गई। तो यही dark night of the soul होता है आपका। एक साल हो गया, दो साल हो गया, तीन साल हो गया, फिर अचानक से आपकी Awakening होती है, मतलब सब कुछ इतना अच्छा लगने लगता है, ऐसा लगता है कि आप जो चाह रहे थे वो सब आपको मिल गया। ऐसी हैप्पीनेस, ऐसा पीस आपने कभी फील ही नहीं किया होगा Awakening के बाद, ठीक है। मतलब पर्सन भी आपका आपके सामने है, जिसे ढूंढ रहे थे, जिसे सर्च कर रहे थे, वो सामने है पर्सन। हैप्पीनेस बहुत ज़्यादा होती है उस टाइम में जब आपकी Awakening होती है, एक अलग ही लेवल पर होते है, एक अलग ही वाइब्रेशन होती है उस टाइम में, ठीक है। और ऐसे ही आपके dm अभी आपको लग रहे हैं कि उनको आपकी तो Awakening हो रही है, आप तो चल रहे हो, आप उधर भी आप ध्यान नहीं दे रहे हो, ठीक है, अपने ऊपर ही ग्रोथ कर रहे हो, बट बीच बीच में क्वेश्चन माइंड में आते हैं कि उनके साथ क्या हो रहा है, तो आपको वो दिखेंगे कि ये भी गुलाब की कली की तरह ही, नहीं अभी कुछ नहीं पता है, बट यकीन मानो ऐसे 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 उनको ट्रिगर मिलते हैं कि उसको झेल पाना बहुत मुश्किल होता है, जैसे कि आपको ट्रिगर मिलते हैं, ठीक है। आपके थ्री डी में एक इल्यूज़न, एक sepration इसीलिए किया जाता है। ये sepration बहुत अच्छा है आपके लिए। आप खुद को बेस्ट वर्जन बनते खुद देखते हो, अपने dm को भी देखते हो, dm भी देखते हैं आपको कि ये लड़की पहले क्या थी और आज क्या है। अपने dm को भी आप देखते हो, ठीक है। जो आप चाहते हो वही चीज़ जब मैनिफेस्ट होती है बहुत आपको अच्छा लगता है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका यूनियन होता है, और जब वो यूनियन होता है तब आप उस लेवल पे होते हो कि आपको यूनियन की डिज़ायर ही नहीं होती है। ऐसा इनर वर्क करना होता है आपको। आपको लगता है बहुत छोटी चीज़, आप छोटी चीज़ के पीछे भाग रहे हो। ईश्वर ने जो दिया है बहुत बड़ी चीज़ दी है आपको, आपको आपसे मिलाया है, ठीक है ना, जो आपने खुद को खो दिया था, आपने इनर वर्क करके खुद को पा लिया। ये सबसे इम्पॉर्टेंट है जर्नी का पार्ट। जब आप खुद को पा लेते हो तो dm भी आपका ही बॉडी, सोल का पार्ट है, उनको भी आपने पा ही लिया है। फाइव डी में यूनियन होने के बाद डीएफ को थ्री डी की डिज़ायर नहीं रह जाती है इतनी जितनी पहले थी, जितनी आपको पहले क्रेविंग हुआ करती थी, ठीक है। ऐसे ही आपको एक एग्जाम्पल बटरफ्लाई का देती हूँ। आपने देखा है लार्वा होता है, कोकून होता है, ठीक है, उसकी एक जो प्रोसेस होती है बटरफ्लाई की वो भी बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है। ऐसे ही आप ट्रांसफॉर्म होते हो इस जर्नी में। आप आज एक कोकून हो, ठीक है, फंसे हुए हो, आप निकलना चाहते हो, उड़ना चाहते हो पर उड़ नहीं पा रहे हो किसी वजह से, है ना, वो उड़ान आपको आपके dm के आने के बाद मिलती है। और जो बटरफ्लाई होती है, आपने कभी ध्यान दिया होगा, उसमें सुड़ी होती है बटरफ्लाई में, ठीक है ना, बट जब वो बटरफ्लाई बनती है तो जो उसके, अ, फैदर होते हैं, पंख होते हैं, है ना, येलो, रेड, ऑरेंज, हर कलर की बटरफ्लाई, तो आपकी उस, अ, जो बहुत एक नेगेटिव पार्ट होता है सूड़ी वाला, वो आप नहीं देखते हो। आपको किस पे नज़र जाती है? कलर्स पे, उसके उड़ने पे, ठीक है, उन कलर को, उन कलर से आप अट्रैक्ट होते हो। वैसे ही डीएफ होती है, डीएफ का एक, अ, लाइफ का नेगेटिव पार्ट होता है, अ, कुछ आपकी लाइफ इम्परफेक्ट होती है, ठीक है, डीएफ की मोस्टली, dm की मोस्टली इम्परफेक्ट लाइफ होती है। फिर आपका ध्यान इम्परफेक्ट लाइफ पे नहीं जाता है, लोगों का भी नहीं जाता, क्योंकि आप उस टाइम बटरफ्लाई बन चुके होते हो। आपका ऑरा, आपका वर्क, आपका कॉन्फिडेंस, आपकी, आपके अंदर जो अट्रैक्शन आता है, वो फिर आपके पास्ट को ना तो आप याद करते हो ना ही आसपास का लोग याद करता है। आप बिल्कुल चेंज हो जाते हो, आपका घर का जो एटमॉस्फेयर है, लोग चेंज होने लगते हैं, तो आप भी वही बटरफ्लाई बन जाते हो। आपको भी, अ, अलग एक पहचान मिल जाती है जर्नी में, dm मिले या ना, यूनियन तो आपका है, ठीक है, 100%। शादी का ये divine के हाथ में है। आपका अगर पॉसिबिलिटी बन रही है, आप दोनों अनमैरिड हैं, ठीक है, आपके या dm मैरिड भी हैं, वो डाइवोर्स ले रहे हैं, ठीक है, तब भी चांसेस हैं आपका मैरिज हो जाए। या कभी-कभी ऐसा होता है आप दोनों अनमैरिड है बट कास्ट का प्रॉब्लम है, सोसाइटी बहुत ज़्यादा इंटरफेयर कर रही है, फैमिली नहीं मान रही, बहुत सी चीज़ें होती हैं, बट आप एफर्ट डालते हो ना, आप जब सरेंडर कर देते हो तो सब कुछ पॉसिबल हो जाता है। तो dm की awakening में थोड़ा सा डिफरेंट, क्योंकि डीएफ awakening के प्रोसेस में पहले आती है, वो चाहती कि मैं अवेकन हो गई हूँ, अब dm भी जल्दी से अवेकन हो जाए। आप खुद देखिए, आपको टाइम लगा है फुल्ली अवेकन होने में 1 साल 2 साल, ठीक है, आपने कितना टाइम दिया अपनी जर्नी, तो उनको भी टाइम लगेगा, उनको भी स्पेस दीजिए, उनको भी फ्रीडम दीजिए, उनका जो कर्मा है रिलीज़ होने दीजिए, जहाँ जा रहे हैं जाने दीजिए, क्योंकि उनकी awakening कार्मिक के थ्रू ही होगी। जब उनको ट्रिगर मिलेंगे तभी वो एक न्यू लेवल पर पहुंचेंगे, और आप इधर से healing देते रहेंगे, लव देते रहेंगे, तो वो उस लेवल पर पहुँच ही नहीं पाएँगे कभी, ठीक है। थ्री डी में आप उनको चेज़ करेंगे, उनको परेशान करेंगे, कुछ नहीं होने वाला। बट जितना इनर वर्क करेंगे, healing करेंगे, उतना ये रिलेशनशिप आपका वर्क करेगा।
तो इन चीज़ों पे आपको बहुत ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है, ध्यान देने की ज़रूरत, चीज़ नहीं करना है dm को ज़्यादा। शुरू शुरू में नहीं होता है क्योंकि इतना अट्रैक्शन होता है, इतना ज़्यादा एकदम से अटैचमेंट बढ़ जाता है dm को लेकर जब वो लाइफ में एंट्री करते हैं। बट धीरे धीरे आप जब इनर वर्क करते हो, चीज़ें रिवील होती चली जाती हैं, चीज़ें आपको समझ में आने लगती हैं और आप पीछे हटना स्टार्ट करते हो जर्नी, मतलब dm से पीछे हटते हो, ईश्वर के करीब जाने लगते हो। और जितना ईश्वर के करीब जाते हो आपकी लाइफ और ज़्यादा स्मूथ होती चली जाती है, और ज़्यादा क्लैरिटी मिलती चली जाती है, और ज़्यादा बैलेंस होते चले जाते हो, हद से ज़्यादा आप हाई वाइब्रेशन में रहना स्टार्ट कर देते हो। ठीक है, तो आप ये बिल्कुल भी एक्सपेक्ट ना करें कि मेरी हो गई आज Awakening, उनकी भी आज ही हो जाएगी, आज ही पता चले। हो तो आज ही जाती है Awakening उनकी, क्योंकि आपने एक्सेप्ट कर ली है अपनी जर्नी, अपना dm कंफर्म कर लिया है सब कुछ। ठीक है, अब उनकी लाइफ में कार्मिक आना, उनका जो भी कर्मा है वो रिलीज़ होना स्टार्ट हो जाता है, जो कार्मिक पर्सन होता है उसकी एंट्री होना स्टार्ट हो जाती है, या उनका जो भी पास्ट का कार्मिक है, एनर्जीज हैं, वो सब रिलीज़ होना स्टार्ट हो जाएँगी उनकी लाइफ में। आपने देखा होगा डीएफ से जैसे sepration होता है, कोई थर्ड पार्टी आ जाती है और डीएफ डर जाती है कहीं शादी ना हो जाए, कहीं वो किसी और रिलेशनशिप में इन्वॉल्व ना हो जाए। अगर उनका कर्मा है तो वो हंड्रेड परसेंट जाएँगे ही जाएँगे, आप उन्हें रोक नहीं सकती, और रोक कर आप उनसे लड़ झगड़ के और अपना कर्मा क्रिएट कर लेंगी। तो ऐसा आप ना करें, ठीक है। उनकी थ्री डी के थ्रू ही Awakening होगी। और यहाँ पे एक समझने की बात है, जैसे कि देखो, जो फेमिनाइन मैस्कुलाइन होते हैं आप जानते हैं, शिव शक्ति पार्ट है, ठीक है, डे एंड नाइट है, डार्क एंड लाइट है, ठीक है। तो जो आपका डार्क पार्ट गुजरता है, कहीं ना कहीं आपका मैस्कुलाइन पार्ट एक्टिवेट हो रहा होता है, उसकी निगेटिविटी बहुत ज़्यादा रिलीज़ हो रही होती है। जब वो आधे से ज़्यादा आपकी रिलीज़ हो जाती है, आपकी लाइफ में एक dm की एंट्री होती है लाइट, क्योंकि वो उस टाइम में बहुत बैलेंस होते हैं, आप बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस होते हैं। पर जैसे ही आपकी Awakening ट्रिगर होती है, उनके थ्रू Awakening हो जाती है, वो sepration आपका स्टार्ट हो जाता है, ठीक है, आप sepration में आना स्टार्ट हो जाते हो। फिर उनका जो मैस्कुलाइन पार्ट है, या तो ओवर एक्टिव हो रखा है या अंडर एक्टिव है, तो वहाँ पे निगेटिविटी का रिलीज़ होना स्टार्ट हो। कुछ dm इतना डरे हुए होते हैं फैमिली से, ठीक है, थर्ड पार्टी से, तो क्या है, मैस्कुलाइन एनर्जी इम्बैलेंस है, कॉन्फिडेंस की कमी, सोसाइटी का फियर है, फैमिली का फियर है, थर्ड पार्टी का फियर है, ठीक है। तो ये मैस्कुलाइन पार्ट इम्बैलेंस कहलाता है, चाहे आपके अंदर हो चाहे आपके dm के अंदर हो। और जब ये बैलेंस होता है, आप एक्शन लेते हो, सही टाइम पे सही एक्शन लेते हो, गलत चॉइस नहीं चूज़ करते हो आप, ठीक है, गलत चीज़ें आप बिल्कुल भी आ, पसंद नहीं करते हो, जो गलत है उसको गलत कह पाते हो, सही है उसे सही कह पाते हो। जब आपका फेमिनाइन मैस्कुलाइन दोनों पार्ट बैलेंस होते हैं, तब आपका कहीं ना कहीं बैलेंस अपने अंदर आ जाता है। जब अपने अंदर बैलेंस आ जाता है तो आपका दोनों साइड बैलेंस आना स्टार्ट हो जाता है थ्री डी में भी।
तो आप जब इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो ये चीज़ें आप देखोगे थ्री डी में खुद आपको पता चलेगा कि हाँ अब चीज़ें बैलेंस हो रही हैं आपकी। तो डी एफ पहले गुजरती हैं जर्नी में उस पेन से, फिर आपके dm गुजरते हैं, बस टाइम लगता है, ठीक है। पेशेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जितना आपके अंदर पेशेंस होगा उतना ही आप उन चीज़ों को प्राप्त कर पाएंगे जो आप चाहते हैं। डर होता है, ऐसा नहीं है मैं कह रही हूँ कि आपको डरना नहीं है। अगर डर होगा, मैं कितना भी कहूँ, जब तक आप उसको रिलीज़ नहीं करेंगे, उस पर वर्क नहीं करेंगे, तब तक आप उस एनर्जी से बाहर नहीं आ पाएंगे। तो यही है इनर वर्क आपका, ठीक है। इनर वर्क करना है आपको अच्छे से। तो ये था आज का छोटा सा वीडियो जहां मैंने आपको समझाया कि dm ki awakening और डीएफ ki awakening में क्या difference होता है। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलूंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।